नमस्कार, capital TV uttar pradesh देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Ayodhya में Ramlala के दर्शन करने जाने वालों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। Ram Mandir Trust ने मंदिर में मोबाइल फोन पर पूरी तरह से बैन लगा दिया है, जहां सुरक्षा और भक्तों की सुविधा को देखते हुए बड़ा फैसला लिया गया। आम जनमानस के लिए यह प्रतिबंध पहले से लागू था, लेकिन अब यह नियम हर छोटे बड़े लोगों पर लागू रहेगा। देखिए ये खास रिपोर्ट।
Ayodhya में Ram Mandir परिसर में मोबाइल पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। 25 मई को Ram Mandir Trust की बैठक में ये अहम फैसला लिया गया। मंदिर में आम जनमानस के मोबाइल ले जाने पर पहले से ही प्रतिबंध था, लेकिन अब वीआईपी और वीवीआईपी के मोबाइल ले जाने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। आईजी और कमिश्नर के साथ Ram Mandir Trust के पदाधिकारी की बैठक में पूरी तरह से मोबाइल बैन करने का फैसला लिया गया। ट्रस्ट के trustee Anil Mishra ने कहा है कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है। सभी दर्शनार्थियों से अनुरोध करते हैं कि इस व्यवस्था का पालन करें और सहयोग करें ताकि किसी को कोई असुविधा ना हो सके। जहां मिश्रा ने कहा कि Ram Mandir दर्शन करने पहुंचने वाले भक्तों के मोबाइल फोन को रखने की पर्याप्त व्यवस्था है। लोग अपने मोबाइल के साथ-साथ और भी कीमती सामानों को रख सकते हैं। ऐसे में लोग इन सुविधाओं का लाभ लें और मंदिर परिसर में बेहतर व्यवस्था कायम रखने में ट्रस्ट का सहयोग करें। भक्त लॉकर सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। उसमें मोबाइल फोन के साथ घड़ी और बाकी कीमती सामानों को रखकर दर्शन कर सकते हैं। वहीं ट्रस्ट की तरफ से भक्तों से अपील की गई है कि वो अपने साथ कम से कम सामान लेकर चलें। ज्यादा सामान लेकर चलेंगे तो फिर चेकिंग और स्कैनिंग में काफी समय लगेगा और बाकियों को भी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे में अगर आप होटल में ठहरे हैं तो कोशिश करें कि ज्यादातर सामान को वहीं रखकर मंदिर दर्शन करने पहुंचे। दरअसल आपको बता दें कि Ayodhya में नए बने Ram Mandir की इसी साल 22 जनवरी को पीएम मोदी के हाथों प्राण प्रतिष्ठा हुई थी। प्राण प्रतिष्ठा के बाद से Ayodhya में हर रोज भारी भीड़ दर्शन करने पहुंच रही है। प्राण प्रतिष्ठा के बाद से अब तक कई लाख लोग दर्शन कर चुके हैं। मंदिर के निर्माण का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है। मार्च में राम मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा का बयान भी सामने आया था। उन्होंने कहा था कि हमारी कोशिश है कि Ram Mandir निर्माण का काम 30 दिसंबर 2024 तक पूरा हो जाए। फिलहाल 1500 कर्मचारी कार्यरत हैं और 3 मंजिला मंदिर भवन की 2 मंजिलों के निर्माण में तेजी लाने के लिए 3500 से ज्यादा श्रमिकों को जल्द ही तैनात किया जाएगा।
तो सुरक्षा और भक्तों की सुविधाओं को देखते हुए Ram Mandir में अब मोबाइल फोन पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है। साथ ही ट्रस्ट और प्रशासन की तरफ से सभी दर्शनार्थियों से अनुरोध है कि इस व्यवस्था का पालन करें, सहयोग करें ताकि किसी को भी किसी प्रकार की असुविधा ना हो। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।